दोस्तों अगर आप मतुरा वरंदावन घूमने का प्लान बना रहे हैं और वरंदावन और मतुरा के सारे मंदिरों के दर्शन करना चाहते हैं और जानकारी भी प्राप्त करना चाहते हैं तो आप एकदम बिल्कुल सही वीडियो पे आए हैं इस वीडियो में आपको मतुरा के 5 और वरंदावन के 13 मंदिरों में भगवान के दर्शन के 7-7 मंदिरों की पूरी जानकारी भी मिलेगी ये वीडियो आपके लिए बहुती उपयोगी होने वाला है ये वीडियो आपके लिए गाइड का काम करेगा वीडियो अंतक जरूर देखेगा धन्यवाद दोस्तो वरंदावन के पागल बाबा मंदिर को कई लोग आगरा के ताज महल से भी जैदा खुबसूरत मानते हैं पागल बाबा मंदिर के सामने एक कुंड भी है जिसके सामने शिव जी का एक छोटा मंदिर भी है इस मंदिर को ध्यान से देखने पे सभी धर्मों की धार्मिक इमारतों की जलक इसमें दिखाई देती है इस मंदिर में टोटल 9 मंजले हैं और हर मंजल में एक मंदिर बना हुआ है इस मंदिर की उचाई टोटल 221 फिट है जिस तरह संग मरमर के ताज महल को देखने अंगिनत लोग आगरा आते हैं, बाबा चाहते थे कि इसी तरह संग मरमर के श्री किष्ण जी के इस मंदिर को देखने लोग वरंदा वनाएं। यहां आने पे बिजली से चलने वाली जाकियों के दर्शन जरूर करिएगा। यहां से अब आपको वरंदावन के बाके बिहारी मंदिर ले चलते हैं। यहां से यमुना जी के घाटों की दूरी 10 मिनिट की है। यहां पे बंदर मोबाल चीन लेते हैं उनसे साथान रहिए। दोस्तों पागल बाबा मंदिर से 3 किलो मीटर आगे 10 मिनिट की दूरी पे बाके बिहारी मंदिर है। बाके बिहारी मंदिर से निदिवन की दूरी 1 किलो मीटर से भी कम है और यहां से निदिवन पहुचने में 4 मिनिट का समय लगता है। ऐसा कहा जाता है कि निदिवन में जो बाके बिहारी जी की मूर्थी प्रकट होई थी उसी को बाके बिहारी मंदिर में स्तापित किया गया है। बाके बिहारी मंदिर में राधा कृष्णा जी का मिला हुआ रूप उपस्तित है। बाके बिहारी जी के इस वरूप में श्री किष्ण जी और राधा जी आपस में समा गए हैं। यही कारण है कि बागे बिहारी जी की आधी मूर्थी में पुरुषका और आधी मूर्थी में इस्तरी का श्रिंगार किया जाता है कहा जाता है बागे बिहारी मंदिर की मूर्ती श्री हरिदाश जी की पूजा अचना से निधिवन में प्रकट होई थी और उसे कुछ समय के बाद निधिवन से बागे बिहारी मंदिर में स्थापित कर दिया गया हरिदाश जी अकबर के नवरत्न तांसेन जी के गुरू थे इस मंदिर में श्रीकिष जी के बाल रूप की पूजा की जाती है, श्रीकिष जी का बाल रूप घंटियों की आवाज से डर न जाये, इसलिए इस मंदिर में घंटिया नहीं लगी हुई है। कहा जाता है श्रीकिष जी ने गोपियों की प्यास बुजाने के लिए इस कुवे को अपनी बासूरी से उत्पन्न किया था। विश्व का इकलोता बंसी चोर राधा रानी का मंदिर भी इस्तित है। निधिवन के पास इस्तित शाहजी और राधा रमन मंदिर के दशन करा देते हैं। क्योंकि इस मंदिर के सामने के खंबे टेड़े मेडे बने हुए हैं। यह मंदिर श्री कृष्ण जी को समर्पित है और इस मंदिर को बसंती कमरे वाला मंदिर भी कहा जाता है क्योंकि इस मंदिर में एक ऐसा कमरा है जो सिर्फ बसंत पंचमी वाले दिन ही खोला जाता है। 21-25 कदम की दूरी पे राधा रमण जी का मंदिर स्थित है मंदिर में गेट से थोड़ा अंदा जाके है इसलिए गेट के बाहर अगर ग्रीन लाइट जली हो तभी अंदा जाईएगा रेट लाइट जलने का मतलब है कि मंदिर अभी बंद है इस मंदिर के अंदर बहा स्र visualize परशाद का प्रयोग नहीं किया जाता है मंदिर की भट्टी में जो परशाद बनता है वही श्री कृष्ण जी को चड़ाया जाता है कहा जाता है राधा रमण मंदिर में स्थित मूर्ती के दर्शन करने मात्र से पूरे वरंदावन धाम के दर्शन करने का फल मिल जाता है दोस्तों श्री राधा रमन से 2 किलो मीटर और 10 मिनिट की दूरी पर अब हम लोग निदिवन के पास इस्तित घाटों के पास आ चुगे हैं यहांगा एक प्रमुक घाट चीर घाट है यह वही जगा है जहांपे श्री कृष्ण जी ने गोपियों के वस्त्र चुराये थे इसी घाट में भगवान श्रीकिष जी के समय का पुराना कदम्ब का पेड आज भी है दोस्तों यहां पे केशी घाट भी है जहां पे श्री कृष्ण जी ने केशी नाम के राक्षस का वद किया था केशी घाट में हर शाम को आर्टी भी होती है निधिवन के पास इस्तित केशी घाट वरंदावन के उन शान्त स्थानों में से एक है जहां पर श्री कृष्ण जी ने बचपन में कई चमतकार किये थे यहां के घाट बहुत ही खुबसूरत बने हुए हैं और यहां आकर बोटिंग का आनन जरू लीजिएगा यह घाट निधिवन से मात्र आधा किलो मीटर पांच मिनिट की दूरी पे है दोस्तों निधिवन और राधा रमन मंदिर से रंगनात जी मंदिर मात्र पांच मिनिट की दूरी पे है श्री रंगनात जी मंदिर मतुरा का सबसे बड़ा मंदिर है और यह मंदिर भगवान विश्णु जी को समर्पित है दोस्तों इसी मंदिर में सोने का 60 फिट उचा खंबा लगा हुआ है इसलिए इस मंदिर को सोने के खंबे वाला मंदिर भी कहा जाता है इसी मंदिर में वह बैकुंठ द्वार है जिसे जनवरी मा की एकादशी वाले दिन खोला जाता है यह मेला दस दिन तक चलता है हर दिन भगवान अलग-अलग वहानों में बैट कर दर्शन देते हैं कभी हाथी, घोड़ा, शेर और हनुमान जी भी प्रयोग में लाए जाते हैं रंगनात मंदिर में ही विश्नु जी के वहानों का एक अलग से कक्ष बना हुआ है जिसमें उनके सोने चांदी के वहान एक ही जगा पर रखे हुए है रंगनात मंदिर के अंदर ही एक बहुत एक खुपसूरत काच का मंदिर भी है यहीं पर आपको एक कक्ष में श्री किश्न जी की जाकियों के दर्शन भी हो जाएंगे रंगनात मंदिर के अंदर एक कुंड भी बना हुआ है कुंड के पास ही हनुमान जी जब रावन की लंका जलाकर वापस आये थे उसी रूप में विराजमान है श्री रंगनाथ जी के मंदिर के दशन करा के अब आपको व्रंदावन के स्कॉन मंदिर ले चलते हैं दोस्तो श्री रंगनाथ जी मंदिर से अब हम वरंदावन के इसकौन मंदिर में आ चुके हैं श्री रंगनाथ मंदिर से इसकौन टेंपिल की दूरी मातर तीन किलो मीटर की है वहाँ से यहां पोशने में 15 मिनिट का समय लगता है वरंदावन के इस कौन मंदिर को श्री कृष्णा बलराम मंदिर के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि पूरे वरंदावन में सबसे ज़्यदा अंग्रेज आपको इसी मंदिर में दिखाई देंगे दोस्तो इस मंदिर की खासियत है कि इसके अंदर 24 घंटे कीरतन होता रहता है इस मंदिर की टाइमिंग सुबे 7 से 12 और शाम को 4 से 8 बजे तक की है मंदिर से 10 किलो मीटर 5 मिनिट की दूरी पे प्रेम मंदिर है अब आपको वहा ले चलते हैं दोस्तो वरंदावन से इसकौन मंदिर के दर्शन करने के बाद हम 5 मिनिट की दूरी तै करके प्रेम मंदिर आ चुके हैं दोस्तो वरंदावन का प्रेम मंदिर सुबे 7.5 बजे से रात के 8.30 बजे तक खुला रहता है रेम मंदिर का निर्माण कार कृपालू जी महराज जी ने करवाया है यह मंदिर राधा कृष्ण और सीता राम जी को समर्पित है यह मंदिर 55 एकड के इलाके में बना हुआ है और पूरा मंदिर घूमने में लगबद 2 घंटे का समय लगता है इस मंदिर में रात में होने वाला लेजर शो बहुत ही खुब सूरत होता है इस मंदिर में जाने का सही समय रात का है क्योंकि रात के समय ये मंदिर विभिन रंग बदलता है जो कि रात में देखना बहुत ही सुन्दा दिखता है प्रेम मंदिर की तरह ही दिखने वाला एक मंदिर बरसाना में भी है जिसे कीरती मंदिर के नाम से जाना जाता है प्रेम मंदिर से 10 मिनेट और 3 किलो मीटर की दूरी पे अब आपको मा वैशनो धाम वरंदावन ले चलते हैं प्रेम मंदे से मा वैशनो धाम के लिए आटो आपको अराम से मिल जाएगा प्रेम मंदे के रेश्टोरेंट में ज़रूर जाएगा यहां बहुत टेश्टी फूड मिले प्रेम मंदे से अब हम मा वैशनो धाम मंदे आ चुके हैं इस मूर्ती की उचाई 141 फिट है इस मंदिर की एक खासियत और है कि इसमें असली गुफा की तरह दिखने वाली एक गुफा बनी हुई है जिसमें मा वैशनों देवी के नौ रूप विराजमान है मा वैशनों के नौ रूप के दर्शन करने के बाद मंदिर की छट पर एक परिक्रमा मार्क भी बना हुआ है उस मार्क से हम मा वैशनों देवी के दर्शन पास से कर सकते हैं मा वैशनों देवी धाम का मेन मंदिर बहुती बड़ा और खुबसूरत बना हुआ है इस मंदिर की दिवारों पे सारे भगवानों की बहुती खुबसूरत मूर्थियां बनी हुई हैं मंदिर के गर्ब ग्रह में मा वैश्णो देवी की बहुती खुबसूरत मूर्थी विराजमान है इस मंदिर में एक परशाद और खजाने का पैकेट मिलता है वो ज़रूर लीजिएगा मावैश्णो देवी धाम से कमल मंदिर दो मिनिट की दूरी पे अब आपको वहाँ ले चलते हैं दोस्तो प्रियांक जू मंदिर ही व्रंदावन के कमल मंदिर के नाम से जाना जाता है यह मंदिर श्री राधा कृष्ण जी को समर्पित है इस मंदिर की छट पर 125 फिट उचा कमल का फूल बना हुआ है यह मंदिर मा वैशनो दाम से आदा किलो मीटर पांच मिनिट की दूरी पे है इस मंदिर के दोनों तरफ सरोवर बने हुए हैं जिसमें फवारे लगे हुए हैं रात में हैं मंदिर लाइट में देखने में और भी ज़्यदा खूब सूरत दिखता है इस मंदिर के गर्ब ग्रह में राधा कृष्ण जी की बहुत ही खुबसूरत मूर्ती विराजमान है मंदिर के चारो कोनों में भगवान गणेश, हनुमान जी और भगवान शिव के मंदिर बने हुए हैं मंदिर के निर्माण में संग मरमर का प्रयोक किया गया है कमल मंदिर के दर्शन के बाद अब हम व्रंदावन के प्रसिद्ध काच के मंदिर के दर्शन करने जा रहे हैं कमल मंदिर से 7 किलो मीटर और 15 मेट की दूरी पे अब हम लोग काच के मंदिर में आ चुके हैं काँच के मंदिर को ही श्री क्रिश्ण प्रणामी प्रमधाम वरंदावन के नाम से जाना जाता है मंदिर में इंटृ करते ही राइट हैंड साइड में सेलफी पॉईंट है जिसमें श्री क्रिश्न जी अपनी उंगली में गोवधन परवित को उठाइ हुए है दोस्तों इस मंदिर की छट में, दिवारों में और पिलस में सब जगा कांच ही कांच लगा हुआ है इस मंदिर की कांच की कारीगिरी की खुबसूरती देखकर आप हैरान रह जाएंगे कांच की इतनी सुंदरता देखकर श्रदवालों का मंदिर से पूजा हौल से बाहर आने का मन ही नहीं होता है बहुत कम लोगों को पता है कि इस मंदिर की अंदर एक गुफा भी है जिसका टिकेट पांच रुपए है इस गुफा की अंदर आपको श्री कृष्ण जी की लीला की सुंदर और मनमोहक आकरशक जाकियां देखने को मिलेंगी इस वीडियो में हमने आपको व्रंदावन के तेरा धार्मे किस्थलों के दर्शन करा दिये हैं मतुरा के पांच धार्मे किस्थलों के दर्शन अभी बाकी हैं वीडियो में बने रही है ये वीडियो आपके लिए गाइड का काम करेगा राधे राधे दोस्तों जब आप मतुरा ब्रंदावन आईएगा तो सबसे पहले श्री कृष्न जन्म भूमी के दर्शन करने जरूर आईएगा श्री कृष्न जन्म भूमी की टाइमिंग सुबह पांच बजे से दोपहर साड़े बारा बजे तक और शाम को चार बजे से रात के साड़े आठ बजे तक की हैं श्री कृष्न जन्म भूमी को श्री कृष्न जन्म स्थल के नाम से भी जाना जाता है ये मंदिर उस जगह पे है जहां माना जाता है कि श्री कृष्ण जी का जन्म हुआ था श्री कृष्ण जन्म भूमी के पास में ही औरंग जेब द्वारा बनाई गई शाही ईदगा मस्जिद भी है पहले यहाँ पे श्री कृष्ण जी के मामा कंस का जेल हुआ करता था इसी जगह पे कंस ने अपनी बहन देवकी को कैद कर लिया था इसी जगह पे भगवान श्री कृष्ण जी का जन्म हुआ था आपको अपनी जिंदगी में एक बार यहाँ पे जरूर आना चाहिए यहाँ पे श्री कृष्ण जी का बहुत बड़ा मंदिर भी है और वो जगह भी है जहाँ पे श्री कृष्ण जी का जन्म हुआ था इस मंदिर को मतुरा की कोतवाली भी कहा जाता है कहते हैं शिव जी यहां से मतुरा की रक्षा करते हैं श्री कृष्ण जन्म भूमी की तरह ही भूतेश्वर मंदिर भी मतुरा के बीच में स्थित है कहा जाता है जो आशिरवाद आपको केदारनात मंदिर में प्राप्त होगा वही सेम आशिरवाद आपको भूतेश्वर मादेव मंदिर में भी प्राप्त होगा यह बात बहुत कम लोगों को पता है कि यह मंदिर 51 शक्ती पीठों में से 11 शक्ती पीठ है इस मंदिर की टाइमिंग सुबे 5 बजे से दोपहर 1 बजे तक और शाम को 4.30 बजे से रात के 9 बजे तक की है क्यावन शक्ति पीटों में से ये 11 शक्ति पीट है यहां माता सती के केश किरे थे माता कल्यानी के दशन के लिए यहां पे सीड़ियां 25 फिट नीचे उतरना पड़ता है हमारे वीडियो के माधियम से आप 25 फिट नीचे जाके माता कल्यानी के दशन कर लीजिए रादे रादे दोस्तों अब हम श्री कृष्ण जन्म भूमी से मात्र दो किलो मीटर की दूरी पे श्री कृष्ण जी के मंदिर द्वारकाधीश में आ चुके हैं कहा जाता है जब श्री कृष्ण जी गुजरात में इस्थित द्वारका नगरी जा रहे थे तो वहाँ जाने से पहले उन्होंने इसी जगह पर विश्राम किया था दौरकाधीश मंदिर यमुना के किनारे में स्थिध है और यहां से विश्राम घाट माद्र 50 कदम की दूरी पे है मतुरा वरंदावन के लगभग सारे मंदिरों में आपको श्री कृष्ण जी और राधा जी के दर्शन होंगे लेकिन इस मंदिर में आपको श्री कृष्ण जी के साथ उनकी पतनी रुकमनी जी के दर्शन होंगे मंदिर के अंदर शाली ग्राम जी का एक छोटा सा मंदिर भी है कहा जाता है द्वार कदीश मंदिर की परिक्रमा करने से मन की सारी मुरादे पूरी हो जाती है विश्राम घाट मंदिर के बिल्कुल पास में ही है विश्राम घाट वही जगा है जहाँ पे श्रीक किष्ण जी ने कंस का वद किया था मंदिर सुबह 6 से 12 और शाम को 5 से 9 वजे तक खुलता है यह मंदिर मतुरा रेलवे स्टेशन से 45 किलो मीटर की दूरी पे है रादे रादे दोस्तों हम आपको द्वारकादीश मंदिर के दशन कराने के बाद अब आपको हम विश्राम घाट में ले आए हैं जो की द्वारकादीश मंदिर से मातर 50 कदम की दूरी पे है इसी जगा पे श्री कृष्ण जी ने कंस का वद करने के बाद विश्राम किया था इसलिए इस जगा को विश्राम घाट कहा जाता है विश्राम गाट में श्री कृष्ण जी और बलदेव जी का मंदिर भी है और यहीं पे शाम को श्री कृष्ण जी के मुकुट के दर्शन भी होते हैं विश्राम गाट से बोट पे बैट के आप कंस का किला भी देख सकते हैं बोट में बैठ कर आप वासुदेव गाट भी देख सकते हैं जहां से वासुदेव जी रात में श्री कृष्ण जी को टोकरी में रख कर गोकुल ले गए थे विश्राम गाट से ही आपको सती का बुर्ज भी देखने को मिल जाएगा दोस्तों बोट में बैठने के बाद विश्राम गाट दूर से देखने में बहुत ही सुन्दा दिखता है विश्राम गाट में ही आपको यमुना जी और यमराज जी का मंदिर भी दिख जाएगा शाम को साड़े साथ बचे यमुना जी की आर्टी होती है इसके दशन जरूर करिएगा विश्राम गाट का अगर आपको डिटेल में वीडियो देखना हो तो आप हमारे चैनल में देख सकते हैं दोस्तों विश्राम गाट गूमने के बाद अब हम मत्वरा के बिल्ला टेमपल आ चुके हैं जो की द्वार कधिश मंदिर से माधर चार किलो मेटर की दूरी पे है जब आप मत्वरा से वरंदावन जा रहे होंगे तो ये मंदिर रास्ते में ही पड़ेगा इस मंदिर के अंदर श्री कृष्ण जी की चक्रधारी मूर्ती है श्री कृष्ण जी की मूर्ती के बाएं तरफ आपको विश्नु जी की मूर्ती दिखेगी और दाएं तरफ राम जी और सीता जी की मूर्ती दिखेगी यह मंदिर पूरी तरह मार्वल का बना हुआ का पूरा वर्णन अंकित है स्थंब के बगल में आपको गीता रत भी दिख जाएगा गीता स्थंब के सामने आपको एक दक्षण मुखी हनुमान जी का मंदिर भी दिख जाएगा बिरला मंदिर के दर्शन कराने के बाद अब हम आपको यहां से पागल बाबा मंदिर ले चलत झाल